राम राम दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने प्रिये चैनल बोलती बुक्स विद अंजली में और आज मैं आपके लिए बाल राम कता का पार्ट ग्यारा लेकर के आया हूँ जिसका शीर्शक है लंका विजय लंका कूच की तैयारियां रात भर चलती रही सभी तत पर सभी उद्यत सुभे कूच से पहले सुगरीव ने वानरो को संभोधित किया युद के बारे में कहा युद भयानक होगा इसमें केवल वही सैनिक जाएंगे जो शारिरिक और मांसिक रूप से स्वस्त हो जो दुर्ब हैं यहीं रुख जाएं वानर सेना को युद के नियम बताए गए रक्षा और आक्रमण के तरीके सेना किश्किन्दा से दारती करश्ती किलकारियां बरती रवाना हुई राम लक्ष्मा और सुग्रीव की जैजैकार से अकाश कोंज उठा लाखों वानर थे चार और गुलाहल वे पेड़ों पहाडों को रौंद दे चले जा रहे थे इसका नेत्रत्व नल कर रहे थे सुग्रीव के सेना वदी जामद और हनुमान सबसे पीछे थे यह सेना की रन्नीती का हिस्सा था दिन पर चलकर सेना ने महिंद परवत पर डिरा डाला वही परवत जहां से हनुमान ने च्छलांग लगाई थी समुद्र निकट ही था परवत पर सेना का द्वज लगाया गया तंबू लगे पता काएं हवा में लहरा रही थी उधर लंका में खलबली मची हुई थी राक्छसों में बेचैनी थी उनके मन में डर बैड़ गया था राम की शक्ती को लेकर जिसका दूद लंका में आग लगा सकता है वा स्वेम कितना शक्ती शाली होगा नगर में चर्चा का विशय यही था लेकिन रामण इससे अनबिग गिता उसे कौन बताता किसी में इतना साहस नहीं था ये चर्चाएं विभीशन ने सुनी नगर की हताशा उससे देखी नहीं गए ऐसी हताश सेना युद नहीं कर सकती उसकी पराज़ निश्चित है फिरामण के पास गये उसे सही स्थिति बताने समझाने राम से युद न किया जाए उन्होंने कहा आप सीता को लोटाने सबका कल्यान इसी में है सीता मिल जाएंगी तो वे आकरमण नहीं करेंगे रामण ने विवीशन की बात अंसुनी कर दी उन्हें अपने कक्ष से निकाल दिया कुरोध में वह स्वेम भी उटकर चल पड़ा सबाकक्ष की ओर उसे राम के समद्र तट पर पहुचने का समचार मिल चुका था सैनिकों ने राम की सेना की पता काएं दूर से देख ली थी विवीशन रामण के पीछे चलते रहे बोलते रहे सीता आपके गले में बंदा साप वह आपको डस लेगा इसे छोटी बात मत समझे लंका दिराज ये संकेत महविनाज की है मैं अब भी कहता हूँ सीता को लोटा दीजिए लंका बच जाएगी तुम मेरे भाई नहीं शत्रू हो मेरे शत्रू के शुपचिंता को रावन का क्रोध पड़ा कुठा निकल जाओ यहां से मुझे तुम्हारा साथ नहीं चाहिए रावन सभागार की और मुण गए विभीशान पीछे दोनों की रास्ते अलग हो गए विभीशान उसी रात लंका से निकल गए चार साहेकों के साथ उन्होंने राम के पास जाना ठीक समझा समुदर पार राम के शिवर में अचानक खलबली मची एक वानर चिला कर सबको सालदान कर रहा था हमारे शिवर में राक्षिस आ गए है विभीशान कुछ दूर खड़े थे वानरों ने उन्हें सुग्रीव के सामने पेश किया वानर राज मैं लंका के राजा रावण का छोटा भाई हूँ मैं राम की शरण में आया हूँ आप मुझे उनके पास पहुचा दे विभीशान के चेरे पर डर नहीं था विश्वास था शब्दों में शड्यंत नहीं था का तरता थी याचना थी सुग्रीव को उनकी बात पर फिर भी भरोसा नहीं हुआ मेरा नाम विभीशान है रावण ने मुझे लंका से निकाल दिया मैंने उससे सीता को लोटाने की बात कही थी क्रोध और अहंकार में चूर रावण ने मुझे सभा में अपमानित किया मैं प्राण बचा कर आया हूँ एक बार राम से मिलवा दें मैं उनसे कुछ कहना चाहता हूँ सुग्रीव राम के पास गये मन में शंका अब भी थी अंगत भी उन्हें संदे की द्रिष्टी से देख रहे थे राम ने बात सुनी और कहा हमें विभीशन को सुईकार करना चाहिए मैं शरण में आये वेक्ति को कभी निराश नहीं करता यह मेरी नीटी है विभीशन को आदर से अंदर लाईए विभीशन राम के पास पहुचे राम ने उनका सतकार किया लंका का समचार पूछा जल्दी ही विभीशन राम के विश्वास पात्र बन गये उन्होंने लंका की बहुत सी जानकारी राम को दी रामण और उनके जो धों की शक्ति के बारे में बताया कहा रामण पर विजय फ्राप करने के लिए बल और बुद्धी दोनों की अवशकता है विभीशन तुम चिंता मत करो राक्षिस मारे जाएंगे लंका की राजगद्धी तुम्हारी होगी भविश्य तुमारा है राम ने कहा, राम की सेना के सामने बड़ी चुना थी समुद्र उसे कैसे पार करें? राम ने समुद्र से बिंती की, तीन दिन बैठे रहे कि समुद्र रास्ता दे दे, वह नहीं माना तो राम को क्रोध आ गया, राम का क्रोध देखते हुए समुद्र ने उन्हें सला दी, आपकी सीना में नल नाम का एक वानर है, वह पुल बना सकता है, उससे वानर सीना पार उतर जाएगी, नल ने अगले ही दिन काम प्रारम कर दि वानर कंकर, पत्थर, शिलाएं लाते रहें, नल पुल बनाते रहें, पाँच दिन में पुल तयार हो गया, समुद्र को दो टुकडों में बाटता हुआ, उसका घमंड चूर करता हुआ, सबसे पहले विभीशा पुल से उस पार गय, पीछे पीछे वानर से ना, सीना का अगला शिवर दूसरे ठट पर बना, असंबाओ, रामण क्रोज से चीक उठा, समुद्र पर पुल, कैसे बन सकता है, इस समचार से रामण को विस्वे हुआ, भै भी, लेकिन उसने जो मन में ठान लिया था, उससे डिगा नहीं, उसने आदेश दिया, सेना तयार की जाए, युद्र का समय आ पहुचा है, अब दोनों सेना समुद्र के एक ही ओर थी, उनका आमना सामना होना शेश था, पहले आकरमण की युजनाओ को अंतिम रूप दिया जा रहा था, राम ने अपनी सेना को चार भागों में विभक्त कर दिया, लंका के चार दोर थे, चौतर फा आकरमण होना था, हर टुकडी को एक दोर सौपा गया, राम ने परवश्चिकर पर चड़कर स्वेम लंका का निर्शन किया, लंका के वैभों से वे भी चकित थे, उन्होंने लक्षमा को बताया, सूर्द होते ही राम ने आदेश दिया, लंका को चारो और से घेर लिया जाए, वानर सेना चैचाकार करती चल पड़ी, इस पीच राम ने अंगत को बलाया, कहा, तुम लंका जाओ मेरे अने था उसका अंत होगा, अंगत ने ऐसा ही किया, पर रामन नहीं माना, राम का संदेश सुनकर रामन क्रोधित हुआ, कुछ राक्षसों ने उन पर आक्मण किया, अंगत वहां से निकल भागे, राम के पास पहुचे, कहा, रामन को कोई पश्यताप नहीं है, वो हमारे सा सुलह के लिए तयार नहीं है, युद्ध चाहता है, अब युद्ध ही एक मात्र विकल्प है, वानर युद्ध के लिए तयार थे, राम के आदेश की पढ़िक्षा में थे, आदेश मिलते ही, उन्होंने लंका पर चड़ाई कर दी, उधर रामन के आदेश पर उसकी सेना निकल पड़ी, राक्षस उतावले थे, चितकार कर रहे थे, रामन के जैगोश से लगा कि आसमान फट जाएगा, वे दोड़े और वानर सेना पर तूट पड़े, भयानक युद्ध हुआ, हर ओर दहला देने वाला शोर, हातियों की च रहे थे, तलवारे खिज गई थी, बाणों से आसमान भर गया था, भाले उड़ रहे थे, दोनों और के कैवीर मारे गए, रामन के अनेक पराक्रमी, राक्षस धेर हो गए, धर्ती लाल हो गई थी, छत विछत शव बिखरे थे, कराते, गायलों की और किसी का द्या नहीं थ शाम होने को थी, मेगनात ने राक्षस सेना को पीछे अट्टे देखा, उसने अपने सैनिकों को ललकारा, आगे बड़ो, हम विजय के करीब हैं, मेगनात ने सेना का नेत्रत्व संभाल लिया, राक्षस उस साह से आगे बड़े, मेगनात की दिष्टी राम लक्षमर पर थ वह चिपकर युद करता था, माया भी था, किसी को दिखाई नहीं पड़ता था, उसके बार राम और लक्षमा को लगे, दोनों वहीं मुर्चित होकर गिर पड़े, विजगनात में समझा, काम हो गया, उसने दोनों भाईयों को मृत समझ लिया, वह मैदान छोड़कर महल की और दोड़ा, रामण को इसकी सूचना देने, रणचेत्र में वानर राम लक्षमा के पास एकत्र हो गए, वे चिंतित थे, आशुप की आशंका से, विभीशन ने दोनों का उप्चार कराया, उनकी मूर्चा तूटी, वे खड़े हुए, तो वानर दल हर्ष्ठोनी करने ल एक एक कर मारे जा रहे थे, तूमराक्ष मारा गया, वरिज द्रिश्ट तर्ती पर किर पड़ा, अकमपन कुचल कर मर गया, प्रहस्थ को नील ने दोस्त कर दिया, रामण को इसकी सूचनाएं मिलती रही, वा घबरा गया, वा हड़बढा कर उठा, और स्वैकमान समाल ली, पहली मुटभेड में वा लक्षमा पर भारी पड़ा, लेकिन राम के बाणों ने उसका मुकट दर्ती पर गिरा दिया, वा लजजित होकर लोट गया, अब तक रामण को राम की शक्ती का कुछ अनुमान हो गया था, जब उसे कोई और रास्ता नहीं सूजा, तो उसने कुम करन को जगाया, वह महावली था, वह छे महीने सोता था, कुम करन दुर्ग से बाहर आया, उसे देखते ही वानर सेना में खलवली मच गई, वे उसे रोकने में अच्छम थे, उसने हनुमान और अंगत को खायल कर दिया, लक्षमान ये युद्ध देख रहे थी, उन्होंने राम की और देखा, फिर दोनों भाईयों ने बानों की वरशा कर उसे मार दिया, गुम करन राण भूमी के अंक में सो गया, सदा के लिए रावन निराश हो गया, गुम करन पर उसे गर्व था, वह उसे अपना दाइना हाथ मानता था, उसे लगा कि अब लंका में वीर नही दिया, मेरे रहते आप क्यों चिंता करते हैं, मुझे युद्ध की अनुमती दे, मैं दोनों भाईयों को मार कर आपके चर्णों में रख दूंगा, मेगनात और लक्षमन का भीचन युद्ध हुआ, मेगनात पराकरमी था, उसने एक बार इंदर को परास्त कर दिया, और इ मेगनात को रोक पाना, वानर सेना के बूते की बात नहीं थी, वह चकरवात की तरह आगे बढ़ा, जो भी आसपास होता, द्वस्त हो जाता, वानर सेना मेगनात की गती और शक्ती से चकित थी, चमत कृत, उनके मन में निराशा बैठती जा रही थी, तब लक्षमन ने उसे चुनाती दी, दोनों का निशाना जूक था, बान हवा में टकराते और नश्ट हो जाते, अचानक लक्षमन का एक बान उसे लगा, वा घैल हो गया, जुग गया, लक्षमन ने तबर तोल बानों की बरसात कर दी, आगे बढ़ना कटिन था, मेगनात पीछे मुडा, महल की औ गुज गया, लक्षमन को महल की सरचना नहीं पता थी, रास्ता नहीं मालूम था, बीशन लक्षमन की दुविधा समझ गया, उन्होंने एक कुप्त मार्क दिखाया, शेश काम आसान था, मेगनात महल में ही मारा गया, अपने जेश्ट पुत्र की मृत्व से रामान एकदम तूट गया, विलाप करने लगा, मुर्चित हो गया, होश आया, तो उसकी दशा पागलो जैसी थी, ग्रोट से बिलबिलाता हुआ, लंका अनात हो गई थी, अब उसका कोई सहरा नहीं, मैं स्वैम रंशेत में जाऊंगा, लक्षमन के साथ, वानर सेना भी महल में आता आग लगा दी, अन भंडार फोक दिये, शस्त्रगार जरा दिये, मार काट मज गई, जो भी सामने पड़ा, मारा गया, कंपन, रजंग, युपाक्ष, कुम्ब, मारे गय, हनुमान ने, निकुम्ब, दिवान तक, और त्रिशिरा को मौत की नीन सुला दिया, अंगद ने, नरान तक, तक का काम, तमाम कर दिया, लक्ष्मण ने, अतिकाय का सिर काट डाला, राक्ष सेना भाग खड़ी हुई, रामर के पास कोई विकल्प नहीं था, युद्ध नाध हुआ, अकेला बचा रामर, युद्ध के लिए निकला, फुक कारते हुए, फन कुछले साफ की तरह, वज्जिधर मुणता भगदर मत जाती, वनरों को भागते दे, लक्ष्मण आगया है, दनुश पान लिए, रामर के सामने, अमेत दिवार की तरह खड़ी हो गए, थोड़ी देर में, विभीषण वहां पहुँचके, उसके पा देख रामर उबल गया, उसके लिए ये देश द्रोता, छोटे भाई का विश्वास घात, उसने विभीषण पर निशान लगाया, लक्ष्मण ने वह बान बीच में ही काड़ दिया, उसने दूसरा घातक बान चलाया, इस बार लक्ष्मण बीच में आ गए, उन्होंने वि रामर ने ये देखा, उनकी आखे क्रोस से लाल हो गई, आग बरसने लगी, उन्होंने लक्ष्मण को सुग्रीव की निगरानी में छोड़ा, और रामर को चुनाती दी, कहा, रामर, काल तुझे मेरे सामने ले आया है, आज अन्याय पर न्याय की विजय होगी, तेरा अंध निश्जित है, उदर हनुमान लक्ष्मण को उठा कर राणचेट से दूर ले गए, वैद, शुशेन को बलाया, हनुमान संजीवनी बूटी लाए, चिकिच्सा शुरू हुई, दीरे दीरे रक्त का रिसाव बंद हो गया, गहाव भर गया, संजीवनी का प्रभाव चमतकार सुगरीव ने लक्ष्मण के स्वस्थ होनी की सूचना राम तक पहुचाई, वह सेह की भाती रामार पर टूट पड़े, राम, रामा का युद्ध भयान, शुश्ट्रों की गती से कपा देने वाली धोनिया निकल रही थी, हवा थम गई थी, सूरच बादलों के पीछे चि युद्ध अपनी पूरी शक्ती से लड़ रहे थे, कोई एक रती भी पीछे किसकने को तयार नहीं, कुछी देर में लगा कि युद्ध समाप्त होने को है, दोनों बक्ष के युद्ध हाथ बंद कर खड़े हो गए, छोटे छोटे युद्ध थम गए, सब की नजरे राम औ कभी नहीं देखा था, लेकिन महा संगराम समाप्त नहीं हुआ था, रामण का एक बान राम को लगा, उनके रत की ध्वजा कट कर किर पड़ी, राम ने प्रहार किया, बान रामण के मस्दक में लगा, रक्त की दारा फै निकली, पीच में युद्ध कुछ पल के लिए रु नहीं थी, युद्ध फिर शुरू हुआ, अब उनके रत एक दूसरे के सामने थे, युद्ध आखों में आखें डाल कर देख सकते थे, घोडों के मुँ मिल गए थे, राम के बानों ने रामण के रत का मुँ मोड दिया, यह पराजय का संकेत था, रामण ही मत हारने लगा, चब तक वह रत खुमाता, राम का एक बान, उसके पार निकल गया, रत मुड़ा, लेकिन रामण के हाँ से धनुष छूट गया, वह प्रिच्वी पर गिर पड़ा, मारा गया, बची हुई राक्षस सेना हड़ पड़ा गई, चान बचा कर भागी, उनका दिशाग्यान शू ने हो गया, जिसे जिधर अफसर मिला भागा, कुछ राक्षस, वानर सेना की ओर दोड़ पड़े, कुछ भागते हुए समद्र में जागरे, लंका विजय अभियान पूरा हुआ, राम की जैजैकार होने लगी, कुछ समय पूर्व का रणचेत एकदम बदल गया, शस्त्रो ने ले ली, वानर सेना, उच्छल कूद करने लगी, समुद्र से ठंडी हवा आ रही थी, शस्त्रों से उत्पन गर्मी, वह अपने साथ बहल, कुलाहल, तुमलनाद में परिवर्थित हो गया, प्रसनता सरव्याप्त थी, रणचेत में केवल एक वेक्ती दुखी था, शोक से व्याकुल विलाप करता हुआ, अपने भाई के मृत्य शरीर के पास खड़ा था, राम ने विभीशन को समझाया, मितर शोक मत करो, रामण महान योद्धा था, उसकी अंतेष्टी महानता के नुरूप होनी चाहिए, मृ विभीशन के राजविशेक की तयारी करने को कहा, चाहते थी कि रामण के अंतेष्टी के बाद राज तिलक हो, उसमें विलंब ना किया जाए, उन्होंने हनुमान को बुलाया, और शोकवाट का जाने का निर्देश दिया, यह संदेश आपको ही सीता तक पहुचाना है, उ उनका संदेश लेकर शीगर आईये, विभीशन के अंतेष्टी से लोटने तक उनके राजविशेक की तयारी हो चुकी थी, लक्षमन राजमहल पहुच गये थे, वानर स्वन कलश में समुद्र का पानी ले आये थे, लक्षमन विभीशन के पास गये, उन्हें साथ लेकर र उन्होंने सभासदू के सामने विभीशन का राजविशेक किया, अब विभीशन लंका के राजा थे, इस बीच हनुमान अशुग वाटिका से लोट आये, राम के पास, उन्होंने कहा, माता सीता, लंका, विजय का समचार सुनकर प्रसन हुई, वे आप से मिलने के लिए गए थे, राम उनकी ओर मुड़े, कहा, लंका पती, सीता, अब भी आपकी अशुग वाटिका में है, उन्हें यहां लाने की विवस्था की जाए, वानर सेना चुहल कर रही थी, अट खेलियों में लगी थी, राम का निर्देश सुनकर उनकी उस सुकता बढ़ गई, सुग्रीव, जामवंत और नल नील भी उस सुकते, अंगत को प्रतिक्षा थी, हनुमान को छोड़कर किसी ने सीता को नहीं देखा था, सीता आई, तो सब को अपनी कलपनाओं से अधि लगी, सुन्दर, सौमे, शान्त, उस सुन्दरता में एक वर्ष बाद पती से मिलने की प्रसंदता शामिल थी, कष्ट इतिहास हो गया था, तो दोस्तों, यहां पर बाल राम कथा का ग्यारवा पार्ट समाप्त होता है, और हम अगले शनिवार फिर आपके समक्ष हाजिर होंगे पार्ट बारा ले करके, तब तक के लिए आप रखे अपना बहतर ख्याल राम राम